हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही टेस्टी बहुत ही इजी चटनी की रेसिपी और यह घर पे ही पड़े इंग्रीडियंट से बनके तैयार हो जाती है बहुत ही कम इंग्रीडियंट इसमें लगती है और अब हम एट कर ग्राइंडर जार में 8-10 करी पत्ते फ्रेश फिर इसमें एक मिर्ची एड़ कर देंगे क्योंकि ये चटनी बहुत ज्यादा तीखी नहीं होती है अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ जो सूखा नारियल होता है एक कटोरी एड़ कर देंगे भरके नारियल को ग्रेट करके ही डालें इससे चटनी का टेक्चर काफी स्मूध आएगा फिर इसमें डालें स्वाद अनुसार नमक मैंने यहाँ पे आदा चम्मच नमक एड़ किया ह फिर इसमें दही डालेंगे फ्रेश दही आदा कटोरी डाला है फिर यहाँ पे एक पैन ग्वाद चैतके और चम्मच थक्चर के temu स्थисनेट फिर यहाँ पर चीनीցकश से यहाँ चलाते है वहाली टाल इगे उचलाते हुए इसको गॉल्डन ब्राउन होने तक हलका सा भून लेंगे कच्ची नहीं डालनी है भून के ही डालनी है टेस्ट काफी अच्छा आएगा इस चट्मी को आप इडली के साथ डोसे के साथ बहुत बार खाया होगा तो स्ट्रीट में मिलती है वही हम बना रहे हैं यहां पे और अब जो दाल भून के रखी थ ही वह इसी ग्राइंडर जार में हम डाल देंगे फिर यहां पे उसी कटोरी से माप के पानी डाल दिया है और अच्छे से एकदम स्मूध पीसली है तो यह देखिए आप कोई कहा नहीं सकता कि यह हमने सूखे नारियल से बनाई है तो यहां पे अब हम तड़का तैयार करें देंगे चटनी का तो एक चमच ऑईल डाल देंगे ऑईल गरम हो जाएगा फिर हम इसमें दो से तीन पिंच हींग डाल देंगे एक चमच राई के दाने डाल देंगे और अच्छे से इनको चटकने देंगे एकदम स्ट्रीट वाली चटनी बनके तयार होगी और बहुत ही कम इंग्रीडियंट से बन जाती है यह चटनी लाल मिर्ची डाल देंगे तोड के तड़के में और थोड़ी से करी लीप्स डाल देंगे और तड़का अच्छे से चला देंगे तो यहां पे हमारा तड़का भी तैयार हो गया है अब जो हमने चटनी बना के रखी थी यह तड़का उसमें एड़ कर देंगे तो यह देखिए सूखे नारियल से हमने कितनी टेस्टी चटनी बनाई है आपको इसके लिए हरे नारियल की कोई ज़रूरत नहीं है कि भी काफी सीजन में नहीं मिलता है हरा न अज़ कि नहीं मिलता है हरा नहीं है तो फिर देखिए यह थावी देखिए आपा कर देखिए यह है अःसरह और मिलता है आपको झाली सीजन मिलता है कि दो